नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Haryana update daily news. बात करेंगे Rewari की बड़ी खबरों के बारे में, तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बड़ी खबर है कि Rewari में छः लोगों पर हुआ केस दर्ज। देखिए, आपको पूरी घटना बताता हूँ। पूरी घटना यह है कि सुठाना के निकट दो कार चालकों में गाड़ी भिड़ने के बाद मारपीट हुई और उसके बाद पुलिस में छः लोगों के खिलाफ मारपीट दर्ज हुई है। देखिए, ये सब क्या है जो घटना उन लोगों ने बताई है पुलिस को। अब पूरी घटना ये कि पुलिस शिकायत में अलवर के किशनगढ़ बांस निवासी दुष्यंत ने बताया कि वह कसोला चौक के पास एक होटल पर खाना खाने के बाद अपनी कार से ऑफिस के लिए जा रहा था। तभी सुठाना निवासी देविंदर ने उसकी कार के आगे कार लगाकर रोक लिया। उस पे उस पे उसने आरोप भी लगाया कि देविंदर ने पहले उसकी गाड़ी का पीछे वाला शीशा तोड़ा, इसके बाद मारपीट करते हुए जान से मारने की धमकी दी। ये देखिए हो गई एक शिकायत। इसके बाद अब देविंदर ने क्या शिकायत की, देखिए दूसरी ओर जो देविंदर उसने पुलिस को शिकायत में आरोप लगाया उस पर कि उसकी गाड़ी का रोक सुठाना निवासी जो नवल, प्रकाश, ओमपाल, पवन और झाबुआ निवासी सुरेंद्र ने उसकी कार को क्षतिग्रस्त कर दिया, उसके साथ मारपीट की और उसकी पत्नी के साथ अभद्र व्यवहार किया। इन लोगों ने उसे जान से मारने की धमकी भी दी। पुलिस ने सभी आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया और मामले की जांच शुरू कर रही है। देखते हैं कि क्या कार्रवाई होती है। इसके बाद बड़ी खबर, majra aiims में नया मोड़। अब सरकार 50 एकड़ एक्स्ट्रा जमीन मांग रही है। सरकार कह रही है कि ये 50 एकड़ जमीन इसलिए चाहिए कि एम्स को बड़ा किया जाए और इसमें जो पहले 200 एकड़ ज़मीन जो भी खरीदी गई है उससे और इसका कोई लिंक ऐसा नहीं होगा कि ये जब तक इसका कार्य पूरा नहीं हो सकता तो वो ज़मीन भी नहीं ली जाएगी। मतलब इस 50 एकड़ जो हम ज़मीन फालतू ले रहे हैं इससे उसका कोई मतलब नहीं है, उस काम में कोई रुकावट नहीं आएगी पहले वाले काम में। हालांकि देखते हैं आगे क्या कार्रवाई होती है। इसके बाद Rewari में डॉक्टर के घर लाखों रुपए की चोरी, केस दर्ज। देखिए, बावल रोड पर जो क्लिनिक चलाने वाले एक dentist के मकान में लो चोरों ने सेंध लगा ली और लगभग डेढ़ लाख रुपए और सोने के आभूषण लेके वहां से गायब हो गए। आपको बता देता हूँ, पुलिस ने केस दर्ज कर लिया और जांच शुरू कर दी है। सीसीटीवी जो फुटेज वगैरह देखी उसमें दो युवकों ने चोरी की वारदात को अंजाम दिया है। देखिए, आपको देख अब मैं बता देता हूँ कि Rewari के अंदर चोरी की घटनाएं लगातार बढ़ती जा रही है। इसी के चलते अब सीसीटीवी कैमरा वगैरह में देख लिया है, दो लोगों ने चोरी की है, पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। इसके बाद एक युवक की हुई मौत। देखिए, धारवेड़ा निवासी एक व्यक्ति था जो कि कार में सवार होकर जा रहा था और ट्रक से उसकी टक्कर हो गई, जिस कारण उसकी मौत हो गई। युवक गुरुग्राम से धारवेड़ा आ रहा था और खेड़की दौला के पास, देखिए खेड़की दौला के पास उसकी कार एक ट्रक से टकरा गई, जिसमें उस व्यक्ति की मौत हो गई। Rewari की जितनी भी बड़ी खबरें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। रोजाना आपको बड़ी खबरें Rewari की हमारे चैनल पर मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद।